तो दोस्तों आज हम फिर से दो नए फ़ोन्स के बारे में बात करने वाले हैं और वो जो दो नए फ़ोन्स हैं वो कौन कौन सा है ये तो आप लोगों को पता ही है, क्योंकि टाइटल तो आप लोगों ने पढ़ ही लिया होगा। तो बिना इधर उधर के बातें किए बढ़ते हैं अपने वीडियो की तरफ। तो दोस्तों वीवो आए दिन नए नए फ़ोन्स लॉन्च करता ही रहता है, जिसमें से कुछ फ़ोन्स अच्छे होते हैं और कुछ फ़ोन्स बुरे भी होते हैं। लेकिन वीवो का ये जो X series है ना, ये मार्केट में बहुत ज़्यादा पॉपुलर है। मार्केट में इस सीरीज़ का नाम है, किस वजह से? क्योंकि ये जो सीरीज़ है, इस सीरीज़ के जितने भी फ़ोन्स हैं वो बेस्ट होकर आए हैं। चाहे आप इस सीरीज़ के जितने भी फ़ोन हैं उनके कैमरा क्वालिटी को देख लीजिए, बिल्ड क्वालिटी को देख लीजिए, प्रोसेसर को देख लीजिए, सारे चीज़ ही एकदम बेस्ट हुई है, जिसकी वजह से ये जो सीरीज़ है ना, ये मार्केट पर अपना नाम बना पाया है। और इसी वजह से वीवो इसी सीरीज़ को लेकर दो और नए फ़ोन्स लॉन्च करने वाला है, जो कि है Vivo x80 और X80 Pro, ठीक है। और आज हम इन्हीं दो फ़ोन्स के बारे में बात करने वाले हैं। और ऑलरेडी ये दो जो फ़ोन्स है ये चाइना में 25 अप्रैल को लॉन्च हो चुके हैं और 29 अप्रैल से चाइना के हर मार्केट में ये फ़ोन्स सेल के लिए स्टार्ट हो जाएंगे। और उसके शायद दो महीने के अंदर ग्लोबल मार्केट में भी ये जो फ़ोन्स है ये लॉन्च कर दिया जाएगा। और इसी वजह से आज हम इन दोनों फ़ोन्स के स्पेक्स के बारे में बात करने वाले हैं, क्योंकि आपको इन दोनों फ़ोन के स्पेक्स के बारे में पता होना चाहिए। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं अपने पहले फ़ोन के बारे में। तो दोस्तों अगर X80 के बारे में बात करें तो ये जो फ़ोन है इसमें आप लोगों को F H D plus super AMOLED display देखने को मिलेगा, इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट मिलेगा, 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट भी देखने को मिलेगा इस मोबाइल में, और इसी के साथ आप लोगों को इन डिस्प्ले कैमरा भी देखने को मिलेगा और पीछे की तरफ आप लोगों को ग्लास का कोटिंग भी देखने को मिलेगा। और अगर स्क्रीन साइज़ की बात करें इस मोबाइल का तो ये जो स्क्रीन साइज़ होगा वो होगा 6.78 इंच, मतलब बड़ा होगा
क्या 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 क्या?
फ़ोन। और अगर इस मोबाइल के स्पेक्स के बारे में बात करें तो इस मोबाइल में आप लोगों को MediaTek Dimensity 9000 5G processor देखने को मिलेगा, जो एक नया प्रोसेसर है, 4 नैनोमीटर बेस्ड एक प्रोसेसर है और एक बहुत अच्छा प्रोसेसर होने वाला है। और यही प्रोसेसर आप लोगों को इस मोबाइल में देखने को मिलेगा। और इसी के साथ मेल G70 GPU भी इस मोबाइल में आप लोगों को देखने को मिलेगा। और ये जो मोबाइल है ये आप लोगों को दो वेरिएंट में देखने को मिलेंगे, एक होगा एट जी बी और एक होगा ट्वेल्व जी बी। और इस मोबाइल में आप लोगों को ऑन बोर्ड 128, 256 और 512 का स्टोरेज देखने को मिलेगा।
और अगर इस मोबाइल के बैटरी के बारे में बात करें तो इस मोबाइल में आप लोगों को 4500 mAh का लिथियम आयन बैटरी देखने को मिलेगा और उसी के साथ 80 वाट का फास्ट चार्जिंग भी देखने को मिलेगा। मतलब लॉन्ग लास्टिंग तो बैटरी होगा, उसी के साथ फास्ट चार्जिंग भी होगा। मतलब समझ ही सकते हो कि बैटरी और प्रोसेसर को लेकर तो इस मोबाइल में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाला है। लेकिन क्या आपको पता है इस सीरीज़ का मेन चीज़ क्या है, किस वजह से ये जो सीरीज़ है ये सबसे ज़्यादा फेमस हुआ है, वो है इस सीरीज़ का कैमरा। हाँ दोस्तों, ये जो सीरीज़ है ना, इस सीरीज़ का कैमरा ही इस सीरीज़ को सबसे ज़्यादा ऊपर लेकर आया है और इसी वजह से इस सीरीज़ में सबसे ज़्यादा ध्यान इस मोबाइल के कैमरा के ऊपर दिया जाता है। और इस मोबाइल में भी वही किया गया है, सबसे ज़्यादा ध्यान इसके कैमरा के ऊपर ही दिया गया है। सो अगर कैमरा के बारे में बात करें तो इस मोबाइल में आप लोगों को ट्रिपल कैमरा सेटअप देखने को मिलेगा। तो जो पहला सेंसर होगा वो आपका मेन सेंसर होगा जो 50 मेगापिक्सल का होगा और इसमें आप लोगों को सोनी का I am x sensor देखने को मिलेगा। और ये जो सोनी का I am x sensor है ये पहले Vivo X70 में भी यूज़ किया गया था, लेकिन उसी का अपग्रेडेड वर्जन इस मोबाइल में यूज़ किया गया है। मतलब सोनी का अपग्रेडेड वर्जन जो सेंसर है उसको इस मोबाइल में यूज़ किया गया है। और इसके साथ आप लोगों को 12 मेगापिक्सल का वाइड एंगल और 12 मेगापिक्सल का पोर्ट्रेट शूटर भी देखने को मिलेगा। और अगर सामने की तरफ की बात करें तो सामने की तरफ आप लोगों को 32 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिलेगा। और ये जो फ़ोन है ये एक यूनिक लुक लेकर आएगा, इसका जो लुक है वो यूनिक होगा, जो आप स्क्रीन पर भी देख पा रहे हैं इसी लुक लेकर ये जो फ़ोन है ये आएगा। लेकिन फिलहाल तो ये फ़ोन india में अभी तक लॉन्च नहीं हुआ, क्योंकि ग्लोबल मार्केट में ये फ़ोन अभी तक लॉन्च नहीं है, ये सिर्फ चाइना में ही हुआ है। तो देखते हैं ये फ़ोन कब india में लॉन्च होते हैं, मतलब ग्लोबल मार्केट में कब ये फ़ोन लॉन्च होता है। और अगर आप ये जो फ़ोन है ये खरीदना चाहते हो तो खरीद सकते हो, क्योंकि इस मोबाइल के स्पेक्स को देखते हुए ये जो मोबाइल है ये बेस्ट होने वाला है। लेकिन बाद में क्या होगा, मतलब मोबाइल यूज़ करने के बाद आपको पता चलेगा कि ये बेस्ट है कि नहीं। सो मोबाइल जब india में लॉन्च होगा तो उसके बारे में हमें पता चल ही जाएगा, लेकिन स्पेक्स के हिसाब से ये जो मोबाइल है ये बेस्ट होने वाला है, ठीक है। और अगर दूसरे फ़ोन की बात करें, मतलब X80 Pro के बारे में बात करें, तो ये जो फ़ोन है ये तो बहुत ही मतलब नेक्स्ट लेवल का होने वाला है, क्योंकि ये वीवो का प्रीमियम फ्लैगशिप फ़ोन होने वाला है। मतलब सारे फ्लैगशिप फ़ोन ही अभी बहुत अच्छे हो रहे हैं, लेकिन ये भी नेक्स्ट लेवल का होने वाला है। और अगर इस मोबाइल के बारे में बात करें तो इस मोबाइल में आप लोगों को Q H D plus super AMOLED display देखने को मिलेगा, जिसमें आपको वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट भी मिलेगा और उसी के साथ इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट और इन डिस्प्ले कैमरा भी मिलेगा और पीछे की तरफ आप लोगों को ग्लास का कोटिंग भी देखने को मिलेगा। और अगर स्पेक्स के बारे में बात करें तो ये जो फ़ोन है इसका वेरिएंट ही दो होगा। ये फ़ोन दो वेरिएंट्स में आएंगे, जिसके एक वेरिएंट में Dimensity nine thousand five G S O C use किया जाएगा और एक वेरिएंट में क्वालकॉम स्नैपड्रैगन का eight gen one S O C use किया जाएगा। मतलब दो वेरिएंट में दो अलग-अलग प्रोसेसर होंगे।
लेकिन इन दोनों वेरिएंट के प्रोसेसर को छोड़कर बाकी सारे जो स्पेक्स है वो एकदम सेम ही है। जैसे कि इसमें आप लोगों को मेल जी सेवेंटी का जीपीयू देखने को मिलेगा और अगर रैम की बात करें तो रैम दो वेरिएंट के होंगे, एक होगा एट जी बी और एक होगा ट्वेल्व जी बी। ठीक है, ये दो, इन दोनों वेरिएंट के आप लोगों को रैम देखने को मिलेंगे। और अगर बात करें ऑन बोर्ड स्टोरेज की तो आपको ऑन बोर्ड स्टोरेज 128, 256 और 512 जीबी का देखने को मिलेगा। और अगर बात करें इस मोबाइल के बैटरी के बारे में तो दोस्तों इस मोबाइल में आप लोगों को 4700 mAh का लिथियम लाइन बैटरी देखने को मिलेगा जो 80 वोल्ट चार्जिंग को सपोर्ट करेगा। ये भी 80 वोल्ट चार्जिंग को ही सपोर्ट करेगा। और इसी के साथ ये भी है, ये जो दोनों फ़ोन्स ही है, ये दोनों फ़ोन्स ही वायरलेस 50 वोल्ट चार्जिंग को सपोर्ट करेगा। X80 और X80 Pro wireless 50 volt charging को सपोर्ट करेगा। ठीक है, मतलब ये वायरलेस चार्जिंग को भी सपोर्ट करेगा, लेकिन वो 50 वोल्ट तक ही करेगा। और अगर इस मोबाइल के कैमरा के बारे में बात करें, मतलब जो इस मोबाइल का मेन चीज़ है, सबसे ज़्यादा मेन चीज़ वो है कैमरा। तो इस मोबाइल का जो कैमरा सेटअप रखा गया है वो क्वाड कैमरा सेटअप रखा गया है, लेकिन इस मोबाइल में भी जो मेन सेंसर रखा गया है वो 50 मेगापिक्सल का ही रखा गया है। लेकिन इस मोबाइल में जो सेंसर यूज़ किया गया है वो सेंसर सैमसंग का यूज़ किया गया है। सैमसंग का सेंसर आप लोगों को देखने को मिलेगा। लेकिन जो दूसरे कैमरा है जैसे कि 48 मेगापिक्सल का आप लोगों को वाइड एंगल कैमरा देखने को मिलेगा, वो आपको सोनी IMX का ही देखने को मिलेगा, उसमें आपको सोनी का सेंसर ही मिलेगा। सभी सोनी के होंगे, बस जो मेन सेंसर होगा इस X80 Pro का वो होगा सैमसंग का, और दूसरा होगा 12 मेगापिक्सल का मैक्रो सेंसर और एक 8 मेगापिक्सल का सेंसर भी होगा। और अगर सामने की तरफ की बात करें तो सामने आप लोगों को वही 32 मेगापिक्सल का सेटअप ही दिया जाएगा। सो ये जो मोबाइल है इसका स्पेक्स तो इतना ही है। सो अगर इन स्पेक्स के हिसाब से इन मोबाइल्स को देखा जाए तो ये जो मोबाइल है ये बहुत ही अच्छे मोबाइल होने वाले हैं। और आप लोगों को ये भी बता दूं कि ये जो मोबाइल है ये कैमरा के लिए बेस्ट होने वाला है। आप लोगों को शायद ये पता होगा कि पहला जो वीवो का X70 था उस मोबाइल के ऊपर ये लिखा गया था प्रोफेशनल कैमरा फोटोज, ठीक वही चीज़ इस मोबाइल में भी लिखा रहेगा। मतलब आप समझ ही सकते हो कि कितना अच्छा कैमरा क्वालिटी लेकर ये आएगा। सो, इसीलिए अगर इन मोबाइल के स्पेक्स को देखा जाए तो उस हिसाब से ये जो मोबाइल है ये बेस्ट होने वाले हैं। लेकिन क्या होगा, ये मोबाइल असल में कैसा है ये तो मोबाइल हाथ में आने के बाद ही पता चलेगा, लेकिन मेरे हाथ में नहीं, क्योंकि मेरा तो उतना बजट है ही नहीं।
बहुत तेज हो रहा है।
सो, इसीलिए हम रिव्यू देखकर बताएंगे कि ये मोबाइल कैसा होगा, अच्छा होगा या फिर बुरा होगा। बेसिकली ये जो एक्स सीरीज है इसके सारे मोबाइल ही बेस्ट हुआ है, सो ये भी बेस्ट ही होगा, लेकिन पता चलेगा ये मोबाइल ग्लोबली लॉन्च होने के बाद। फिलहाल तो ये चाइना में ही लॉन्च हुआ है। सो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करना, और अगर हमारे चैनल में न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन बटन को प्रेस जरूर करना। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट video में, तब तक के लिए सुखी रहिए, स्वस्थ रहिए।